हेलो फ्रेंड समय श्टड़ी 91 चैनल से नितिन गुपता आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों आज हम लेके आपके सामने आये हैं टॉप 100 क्वेस्चन्स को तो उम्मीद करता हूँ कि सभी क्वेस्चन्स आप कर लोगे यह क्वेस्चन सीरीज देने का मेरा सिर्फ एक ही टारगेट था वह है कि आप कम से कम जो इएकजाम में आने वाले क्वेस्चन है उनको इक बहुत सारा ंडीजियच का निर्माठ किसने करवाया था तो पता होगा। मुगल समराट अकबर ने कराया था फतेपूर सीकरी का निर्माड और आगरास से अपनी राधानी को ट्रांसपर करके सीकरी को अपनी राधानी बनाया था ठीक है फतेपूर सीकरी याद है न और यहाँ पर उसने जोधा महल बनवाया बीरबल महल बनवाया पंच महल बनवाया कई सारे किले बन वायें, तो बहुत सारा ठीक है सरी मनी के लिए घर बनाये, सलीम कों थे तो उनके गुरु का नाम था, है की नि सेख सलीम चिस्ती उनकी दरगागा निर्मार किया बहुत सारा चीज यहां पर अकबर के दारा बनाया यही पर दुनिया का सबसे बड़ा दर्वाजा है बुलन दर्वाजा ठीक है वो भी हाँ पर है तो सब कुछ ये फतेपूर सीकरी ये आगरा से थोड़ी दूर पर है 50-50 किलोमेटर का असपास होगा आगे देखें पानिपत का प्रथम युद्ध कब लड़ा गया था तो ये बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में लड़ा गया था और कब लड़ा गया था तो ये लड़ा गया था दोस्तों 1526 में किसके बीच में बाबर और इब्राहिम लोदी कौन था ये लोदी वंस का आखरी सासक था ठीक है पानिपत प्रथम और पानिपत अगर दूती की बात करें दोस्तों तो पानीपत दूती लड़ा गया था आकबर और विक्रमादित हेमु की बीच में अब पानीपत तृती की बात करें अजया दूती वाली 56 में लड़ी गए थी 1556 और तृती जो था 1761 में लड़ा गया था अहमद साह अवदाली और किसके बीच में मराठों के बीच में आमद साहब दाली और मराठो के बीच में आमद साहब दाली किसका उत्तराधिकारी था तो फारस का साह था कौन सा नादीर सा जिसने उठाकर तक्ते तायूस ले गया था 1749 में लूट करके उसी का उत्तराधिकाये था उससे के इसकी लड़ाई होती 1771 में पानिपद त्रिती तो most important है इसको याद रखेगा तीनों युद्धु के बारे में forward block की अस्थापना किसने किया था सुभाश चंबोस ने जब कांगरेस को छोड़ा 1949 में तब इन्होंने forward block की अस्थापना किया और छोड़ा क्यों तो चुनाओं में खड़े थे कांगरेस अध्यच के रूप में ये चुने गए थे लेकिन महात्मा गांधी का भी एक कांडिडेट उनकी तरफ से खड़ा था खड़े थे हैं पट्टा भी सीता रमिया उसके वासिटे कांगरेस से मद्बेद हो जाता और सुभास शंद्बोस जी ने अपना त्याकपत दे दिया और खुद अपनी नई पार्टी बनाई फारवर्ड ब्लाग ठीक है आगे फसलों में परड़ी ये छिड़काओ के लिए सबसे उप्यूग तो उर्वरक कौन सा है तो यूरिया है दोस्तो जिसको परड़ी ये छिड़काओ के लिए कहा था मतलब उसकी पत्तियों पर पहुदों के पत्तियों पर इसको छीटा जाता यूरिया को तो आपने देखा होगा किसान क्या करते हैं एक तरफ जोड़े में लटका लेते हैं और यह और पूरे खेत में ऐसे छीटते जाते हैं ठीक है अगला है भारत पर सरवता मुस्लिम आक्रमरकारी कहां के थे तो अरब के थे अरब के सुरुवात नहीं से होती है अरब मुस्लिम आक्रमरकारीयों के साथ और कौन आया था तो तो लाड मैकाले को आगे है भारत में कलर लाइट सिग्नलिंग की सुरुवात किस वर्स हुई कलर लाइट सिग्नलिंग तो इसकी सुरुवात हुई थी 1928 में 1928 में अजमेर में किस सूफी संसे संबंदित है तो अजमेर में दोस्तों ख्वाजा मुहिनुद्दीन चिस्ती की दरगा है जिसको मजमेर सरीवित में दरगा बोलते हैं बहुत सरी मुवी की भी सुटिंग होती है और अजमेर सरीवित दरगा इसको नार्मली बोला जाता है मुहम्मद गौरी के साथ यह भारत आये थे अगे है अंडी और ओपोर लिपी किस नाम से प्रचलित बिवाह आदिवासी समधाय सम्धित है तो एक आदिवासी समधाय है दोस्तों जिसको बोलते हैं हो ठीक है उसके यहाँ पर जो बिवाह प्रचलित है एक अंडी बिवा होता है, एक ओपोर लिफी बिवा होता है, तो हो जन जाती है, इसको याद रखेगा, किन दो अस्थानों के बीच हिम सागर एकस्प्रेस चलती है, ये बड़ा इंपोर्टन प्रस्न है, तो जम्मु कस्मीर से कन्या कुमारी के बीच में चलती है, हिम सागर मोस्ट इंपोर्टन है, और भात की सबसे लंबी ट्रेन कौन सी, बिवेक स्प्रेस, है न, चेक कर लेजे के बार, किस आयुरुएदा चार ने तक्च सिला में बिश्व विद्याले में सिक्षा प्रात्य की थी, तो उनका नाम था जीवक, क्या नाम था, जीवक, आगे के बिम्बिसार के समय में थे, आगे है, सबसे पुराना वाद्य अंतर कौन सा है, तो वीडा है, मास्तरुफतिस को बजाती है, और इससे पुराना वाद्य अंतर अभी तक नहीं प्राप्त हुआ, तो यही माना जाता है, सबसे बड़ी आँख किस अस्तंधारी प्राड़ी कौन सीमान्त गांधी के नाम से जाना जाता है तो खान अब्दुल कफार खान को सीमान्त गांधी के नाम से जाना जाता है ठीक है आगे कौन मुगल बास्ता ने 15 साल निर्वासित होकर हुजा रे थे तो हुमायू उनको राजय से भगा दिया था किसने सेरसासूरी ने बिलग पूरा में कौन सी भासा बोली जाती है तो बांगला बोली जाती है देखे बांगला देख इधर है फिर इधर पस्षी मंगाल है इधर बांगला देख से और इसके लाशन सीधा आगे बढ़ जाओ कर तो तिर पूरा है इस तीनों बेल्ट में बांगला बोला जाता है त्री अ मानुवादिकार दिवस कम मना जाता है तो यह मना जाता है दस दिसम्बर को ठीक हाँ और इसी दिम बढ़ता है कौन सा पुरसकार नोबेल पुरसकार भी इसी दिम बढ़ता है फिल्म अविनेत्री दिव्या भारती की मृत्यू कब हुई थी 1993 में हुआ था 6 अप्राइल 1993 फिल्म के एक छेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच भारती पुरसकार कौन सा है तो दादा साहब फाल के पुरसकार सबसे बड़ा फिल्म जगत का पुरसकार माना जाता है अब हाइड्रोजन कहां भर आ जाता है नार्मल कोई भी गयस डाल देते हैं लोग फूटबाल में भारत तेल छेत्र के लिए सरवाधिक प्रसिद अस्थान कौन सा है तो डिगभोई असम एक जगह है डिगभोई वो भारती तेल छेत्र के लिए सबसे प्रसिद्ध है अभी तो हाली में एक छेतर मिला है दोस्तो माराष्टा में माराष्टा मतलब जो मुंबई में हाई उसका नाम क्या है हाई ठीक है हाई ये सबसे बड़ा तील छेतर मिला है भारत का धक्षित्तम बिंदू इंद्रा पॉइंट ये कहां परिस्तित है तो तो आरे भट नाम से पहला उपग्रा भारत ने प्रक्षिपित किया था, वो भी रूस सबिस्टेशन से, फोब्स किस ग्रा का उपग्रा है, तो मंगल ग्रा का नाम है, मंगल ग्रा के उपग्रा का नाम है फोब्स, ठीक है, अरे फोबोस डिमोस, Phobos कोई Phobos बोलते हैं साटकट में Phobos डिमोस पड़ा आपने आगे है फ्रीज में कौन सी गैस होती तो फ्रीज में ammonia NH3 भरी होती है ammonia gas होती है बहुत सारी gas होती है फ्रीज में आगे Friendship 2016 क्या है यह रूस और पाकिस्तान के सैनिको दोरा किया गया सैंक्त अभ्यास का नाम है Friendship 2016 वेदो की और लोटो का नारा किस ने दिया था तो दयानन सरफती ने दिया था ठीक है और दयानन सरफती की सबसे प्रसीद किताब कौन सी है संबात कॉमदरी कौन सी है बताइए दयानन सरफती दैरान सरुफपती किस के अस्थापना किया है आरे समाज के स्थापना किया है आगे देखे सहनामा किसकी कृति है तो फिरदाउसी ने लिखाता सहनामा पढ़ाएं में सब साइंस का कोश्चन है इंकलाब जिंदाबाद का नारास सरुफपतम किस ने दिया था तो सरदार भगत सिंग ने दिया था ठीक है और इंकलाब सब्द का इस्तमाल सबसे पहले इकबाल ने किया था इंटरपोल का मुख्याला कहा पर है ते भी मैं आपको पढ़ा चुका हूँ पेरिस में है मुख्याला हांकी खेर में प्रत्यक टिक में कितने खिलाड़ी होते हैं तो हांकी में 11-11 प्लेजर होते हैं होर्मुच जलसंदी किन दो देशों को अलग करती है तो इरान और ओमान को अलग करती होर्मुच जलसंदी और जब मैं आपको यूरोपियों का आगमन पढ़ा रहा था तो बताया था कि होर्मुज जो है वहाँ पे जो बंदरगा था उस पर अंग्रेजों ने अधिकार कर लिया था याद है 1522 में ठीक है आगे हुलिका दहन के समय कौन सा अनात जलाया जाता है तो उसके साथ जो जला आए जाता है और उसी दिम फिर अर्जुम पुरसकार भी बाटा जाता है किसके नेत्यत में 1776 में अमेरिका को सुतनता प्राप्त हुआ तो जार्ज वासिंग टंग के नेत्यत में अमेरिका को सुतनता प्राप्त हुआ था 1776 में किसके सासंकाल के दौरान मराठा सत्ता पर दो अस्थानों की नियुंतन दूरी कहां पर होती है परधान देशांतर पर ठीक है जो देशांतर रेखा है ठीक है वहाँ पर तो अगर आगे है उत्तरी दुरू में चले जाओगे तो वहाँ सबसे कम दूरी होगी जैसे ऐसे आप आओगे सबसे अधिक दूरी बोलना चाहिए तो जो जिरो डिग्री लाएंगे यह वहाँ पर सबसे अधिक दूरी होती है इसको देख लिजगा एक बा और राश्पती को देता है तो राश्पती को देता है राश्टी पसू कौन सा है तो सेर मत कहिएगा बाग है ठीक है लूडी नदी लूडी नहीं होता है एक्शुली में लूणी नदी है लूणी नदी कहां पर बहती है तो राजस्थान में बहती है और यह ऐसी नदी है ज जहाएक संदी के मामले में इसको सेर भी कहा जाता है नीव और संत्रे में कौन सा बिटामिन पाया जाता है खटा है ना सी आगे है भारती सेना के सरोच सेना कमांडर कौन होते है तो चाहे आप भारती सेना में जल थल वाय कोई भी हो सबसे बड़ा कमांडर कौन है राश्पति और ऐसा कहा लिखा है अनुछे तीरपन में लिखा है आगे भारती सेना में बिजयंत क्या है तो बिजयंत क्या है एक टैंक का नाम है बिजयंत ठीक है भारती सुतंता के समय ब्रिटीज समराट कौन था तो जार्ज सस्ठम और पंचम भारत आये थे कब आया थे भारत जार्ज पंचम भारत तब आया थे जब दिल्ली राज़ानी अस्थांद्रित की गई थी कलकत्ता से सत्य सोधक समाज के अस्थापना किस ने किया है तो मात्मा फूले ठीक है किस ने किया है फूले जी ने किया है सत्य सोधक समाज आगे है सर्वेंट आफ इंडिया सोसाइटी की अस्तापना किस ने किया गोपाल कृष्ण गोखले ने किया था 1905 में और गाधी जी के राजनिती गुरू भी कौन कहा जाते हैं गोपाल कृष्ण गोखले ठीक है आगे है इंसुलीन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में होता है तो मधुमे यानि डाइबिटीज में किया था इंसुलीन का प्रयोग डाइबिटीज में होता क्या है तो हमारे सरी की जो बीटा को सिकाए हैं इसके अंदर जो अगनियासे के अंदर बीटा को सिकाए हैं वो तो हिरोसिमा पे था 6 अगसत 1945 स्कोर, और नागा साकी पर दूसरा गिराय गया तो 9 से नागा, 9 से 9, 9 अगस्त 1945 को दूसरा बन गिराय गया था, हीटर के तार किस चीज के बने होते हैं थो नाइक्रोम के बने होते हैं, किसके वज़ा से उसके अंदर temperature सहन करने की छमता होती है ओके आगे देखे हुमायू नामा की रचना किसने किया है तो हुमायू की बहन थी जिनका नाम था गुल बदन बेगम उसने लिखा है हुमायू नामा किसके सासंकाल में डाइमेकस भारत आया था तो बिंदुसार के समय में डाइमेकस भारत आया था डाइमेकस का ये बात एक ही है किसको land of golden pagoda कहा जाता है तो म्यामार यानि वर्मा को land of gold pagoda कहा जाता है ठीक है land of thunderbird किसको कहा जाता है भूटान को कहा जाता है और pagoda especially किसको बोलते थे तो बताइए pagoda कमेंट करके बताएगा मैं पढ़ाया भी गहाना पच्छी अवियारड कहा तो यह राजस्थान में है ठीक है गहाना पच्छी अवियारड चंडिगर्ड का रॉख गॉर्डें बहुत फेमस है और इसको जो है सामिल क्या गया है साइद उसमें सूची में तो चंडिगड का राग गार्डेन है जो सैल उद्दान एक इसने बनवाया था तो नेक चंड ने बनवाया था भारत का मैंचेस्टर किसे काते हैं फिलाल तो हमदाबाद को बोलते हैं लेकिन अगर उत्तर भारत का मैंचेस्टर पूछ देता तब आप बोलते राष्टी खेल कौन सा है तो हाकी है राष्टी चिना सोक चक्र है और लाल बादु सास्त्री का समाधी अस्थल क्या गालाता है बीजय घाट बोला जाता है ठीक है सकती अस्थल किसको बोला जाता है जहां इंद्रा गांधी की दफनाई गये ठीक है बीजय घाट ठीक है और लाला राजपत राये ने पहला खाता भी इनी का खुला था नील लदी के किनारे कौन सी सभेता का विकास हुआ है तो मिस्र की सभेता का विकास हुआ है नील लदी किनारे हडपा की सभेता का विकास हुआ है किसके किनारे निर्तांगना सोनल मान सिंग किस निति से संब्दीत है तो भरत नाटेम करती है भरत नाटेम दक्षिर बार संब्दीत है आंधरा आगे है NIFT का पूरा नाम क्या है National Electronic Funds Transfer ट्रेन की ट्रांसफर ठीक है ठीक है ट्रेन लिखा हुआ है कुछ लोग कुछ भी लिख देते हैं भारती संबिधान के कौन से अनुछेद में जिला योजना समिधी का गठन होता है यह अनुछे 243 में बताया गया है जिला योजना समिधी का गठन भारती संबिधान सभा की प्रारूप समिधी के फदस्यों की संख्या कितनी थी तो कुल संख्या थी 7 ठीक है और इसी के हेड कौन थे प्रारूप समिधी की तो ड्राक्टिंग कमेटी के डाक्टर भीमराम बेटकर जी भारती सबजी सोध संस्थान कहां पर ये आया था एक्जाम में पीसेस वाले बनारस में है सबजी सोध संस्थान सच भारत कायरकरा मेहतु केंट सरकार ने 6 मुंबर 2015 को उपकर लगाया था इस सुपकर की दर सुरुवात में कहा थी तो 0.50% इंकलाब जिंदाबाद का नारा भगर सिंग इलेट्रान के खोच करता अरे इट पर नाच, ई से इलेट्रान, टर से जेजे टामसन टामसन से थामसन याद का लिए, पर नाच, पर से प्रोटान हो जाता रगर से रधर फोड, अनाच, नर से निउट्रान, चर से चैडविक निउट्रान में चैडविक और गोल्ड इश्टीन दोनों का नाम आता है इस वरों का सौवा मिशन कौन सा था तो पीज सल्वी ठीक है हिंदु विधी को किसने सरवपतम संगता बद किया था तो मनु ने, ठीक है मनु ने, आगे देके हिमानी ग्लेसियर जो है, ये बरब का एक विसाल पिंड Eh, कहां पर है तो हिमालच परवज की सेड़ी के सबसे उपर की तरभ जो है, हिमानी ग्लेसियर है हिमालय की सबसे उत्तरी परवसेडियों को क्या कहा जाता है तो हिमाद्री बोला जाता है और हिमाद्री नाम से क्या है एक स्टेशन भी है किसने लुप्त होती महिलाएं का बिचार दिया है अमर्थ सेन ने कहा है लुप्त होती महिलाएं ठीक है अमर्थ सेन बाबर को हराये था किसी पिन का कोड अंग कोड का परतम अंग क्या कलाता है तो डाक घर से सम्वंदित पोस्टल जोन की संख्या होती है पिन का कोड आगे है चंदर गरहंड की स्कार्ण होता है तो पिर्थवी, सूर्य और चक्रिय निर्धन, चना किस फल के अंतर गताता है, तो दलहनी फलो के अंतर गताता है चना, चना की दाल होती है न, दलहन हो क्या, भारत का पहला मोबाइल बैंक कौन सा है, लच्छमी वाहिनी बैंक, ये खारगोन जीला मत्य प्रदेश में लगाए गया, पहला मोबाइल बैं और भारती कौन थे तो चक्रवरती राजगोपालाचैरी सब याद रखे भारत का महान जेष्ट व्यक्ति यानि ग्रैंड ओल्ड मेंड आफ इंडिया किसको बोलते हैं बैयो ब्रिद व्यक्ति जेट व्यक्ति बड़े व्यक्ति बुड़े व्यक्ति सब बोल जाता है दादा प्रशन ऐसे ही रिवाइस कर लिजिए बस ऐसे ही मूड किया दे दिया आपको ठीक है तो रिविजन जरूरी होता अगर पढ़ते जाओगे 10-20 मिनट दे के क्या करोगे 10-20 मिनट को सीख जाओगे रिविजन तो हो जाएगा आपका तो चलिए बहुत-बहुत धन्यवाद आ ताकि जो है चीजें हमारे दिमाग में फीड रहे है ठीक है थैंक यू थैंक यू सो मच